नमस्कार and welcome to Curiously Education. मैं हूं Prashant Mavani. दोस्तों, आज हम महात्मा गांधी जी की 10 क्वालिटीज के बारे में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। This is quality number 1। Gandhi ji, he was an average guy. Yes, I am sure आप में से बहुत सारे लोग जो हैं वो इस बात का यकीन नहीं करेंगे, लेकिन अगर आप उनके एकेडमिक जीवन को देखेंगे, स्टार्टिंग के फेजेस को देखेंगे, then you will find कि he was just like you and I. वो एक बहुत ही नॉर्मल एवरेज इंसान थे। ऐसी कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वालिटी जो है वो बापू के अंदर स्टार्टिंग से नहीं थी। तो बापू इतने महान क्यों बने? क्यों आज भी बापू को one of the greatest persons ever कहा जाता है? The reason is, बापू के जीवन को अगर हम एनालाइज करें तो हमें यह पता चलता है कि बीइंग एवरेज is okay. आप कहां से स्टार्ट करते हैं, राइट, वो मैटर नहीं करता है। आप उस चीज़ को अगर कंटिन्यूस रखते हैं then you can become one of the best in that field. और यही चीज़ जो है बापू की सबसे इंटरेस्टिंग क्वालिटी है। इसको और विस्तार से समझेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल देना चाहूँगा। मान लीजिए कि मैं आपको कहूँ कि आपको एक बेस्ट पिक्चर जो है वो क्लिक करनी है, राइट? बेस्ट पिक्चर अपने मोबाइल फ़ोन से जो बेस्ट फ़ोटो ले सकते हैं, रेगुलर मोबाइल फ़ोन, ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपके पास लेटेस्ट आईफोन होना चाहिए, जो भी अभी मोबाइल फ़ोन है उससे अगर आप बेस्ट तस्वीर निकाले, अगर ऐसी टास्क दी जाए तो पता है क्या करेंगे आप? ज़्यादातर लोग क्या करेंगे, and this is this is how our psychology works. हम इंसान जो है वो ऐसा करते हैं, बेस्ट तस्वीर निकालने के चक्कर में हम कुछ दिन लगा देंगे, हो सकता है कि एक हफ्ता, दो हफ्ता, और हम सोचते रहेंगे कि चिड़िया का फ़ोटो लूँ, पेड़ का फ़ोटो लूँ, पब्लिक का फ़ोटो लूँ, क्या लूँ, ये बस सोचते ही रहेंगे। और होगा ये कि एंड ऑफ द वीक आपने शायद 10 तस्वीरें खींची हो, और वो 10 तस्वीरें जो हैं that will not be one of the best that you can take. ये आपका पोटेंशियल का पीक नहीं। आपको लगेगा कि आपने बेस्ट एफर्ट्स डाले, लेकिन बेस्ट से भी अच्छी अगर कोई चीज़ है तो दैट इज़ बीइंग बेटर। अब देखिए, बेस्ट जो है that is considered as a peak, कि बेस्ट जो है उससे बेटर और कोई चीज़ है ही नहीं। लेकिन जब मैं कहूँ यहाँ पर बेटर, तो यहाँ पर प्रोसेस ये हो जाएगी कि अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको 1000 फोटोज़ जो हैं अपने मोबाइल फ़ोन से क्लिक करनी है और उन 1000 में से हम टॉप 5 तस्वीरें जो हैं उसको सिलेक्ट करेंगे, तो होगा ये कि आप जो हैं वो तस्वीरें खींचना स्टार्ट कर देंगे, फ़ोटोज़ क्लिक करना स्टार्ट कर देंगे। पहले let's say 100 से 200 फ़ोटोज़ जो हैं वो ऐसे ही आपने क्लिक किए होंगे, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे आप अलग अलग जो फीचर्स आते हैं फ़ोन में उसका इस्तेमाल करने लगेंगे, उनको समझने लगेंगे। आपके 300 से लेकर 400 जो फ़ोटोज़ हैं वो 100 200 से अच्छे ही होंगे। फिर जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाएंगे, 900 फ़ोटोज़ जब आप क्लिक करेंगे तो वो आपके 100, 300, 400, 500, 600 से भी अच्छे होंगे। और फाइनल आपके जो 900 से लेकर 1000 जो फ़ोटोज़ होंगे वो पॉसिबली द बेस्ट होंगे। और अगर आप खुद लॉजिक का इस्तेमाल करें, कॉमन सेंस का इस्तेमाल करें, then you will find कि 10 तस्वीरें खींचने से तो अच्छा है कि आप 1000 तस्वीरें खींचें और उसमें से Top 10 फ़ोटोज़ जो हैं या टॉप 5 फ़ोटोज़ को सिलेक्ट किया जाए तो ये 10 से तो ये डेफिनेटली अच्छी ही होंगी, क्योंकि अब आपका एक्सपीरियंस जो है वो काफ़ी बढ़ चुका है। Same thing goes with Gandhi ji as well. Gandhi ji जो हैं वो उस समय के बेस्ट ओरेटर नहीं थे, he was not the best speaker. लेकिन क्या वो बेस्ट स्पीकर नहीं थे इसकी वजह से गांधी जी ने बोलना बंद कर दिया? The answer is no. उन्होंने बहुत सारी स्पीचेस दी। अब अपने से जो भी मेहनत हो सकती थी, जो भी वो चीज़ें लिखकर बातें बता सकते थे, पॉइंट्स लिखकर एक्सेट्रा, वो सारी चीज़ें उन्होंने की। उनको पता था कि he was not the best orator, लेकिन उन्होंने बेस्ट पर फोकस नहीं किया, उन्होंने बेटर पर फोकस किया। And when we focus on being better, that means we are committed. कहीं ना कहीं जो है वो हम कंटिन्यूस ग्रोथ जो है वो हमारा करते रहते हैं। बापू जो है वो फिजिकली उतने अट्रैक्टिव नहीं थे, वो बहुत ही सिंपल कपड़े पहनते थे। उस टाइम पर अगर आप देखेंगे तो जो वाइसरॉय थे और जो दूसरे ऑफिसर्स थे ब्रिटिश राज के, तो वो काफ़ी अच्छे महंगे कपड़े पहनते थे। गांधी जी जो हैं वो बहुत ही सिंपल कपड़े पहनते थे। गांधी जी लाइमलाइट से भी दूर रहते थे और जो ब्रिटिशर्स थे वो तो बहुत लाइमलाइट और सारी चीज़ों में रहते थे। लेकिन फिर भी जो है गांधी जी हम सबको सबसे ज़्यादा प्रभावित कर गए, और सिर्फ हमें नहीं, दुनिया पर बापू जो हैं वो एक इम्पैक्ट छोड़ कर गए हैं और आज भी उनकी एक इम्पैक्ट है उतनी ही इंटैक्ट है। इसके पीछे पता है रीज़न क्या है, क्यों वो स्पेशल थे? सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो बापू की थी वो थी कि he always believed in himself. उनका जो खुद पर एक फेथ था, एक यकीन जो था, it was unshakable. और ये यकीन जो है वो भी ऐसा नहीं था कि पहले से ही अनशेकेबल था। बापू ने इस चीज़ पर भी काम किया है। और कहते हैं कि सेल्फ बिलीफ या फिर जो कहते हैं फेथ इन हिमसेल्फ, या फिर जो हम अगर हमसे खुद के जीवन को एनालाइज करें, आप दुनिया के सबसे महंगे सूट पहन लीजिए, सबसे महंगे कपड़े पहन लीजिए, घड़ी पहन लीजिए, एक्सेसरीज पहन लीजिए, अगर आपके अंदर सेल्फ बिलीफ नहीं है, अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, तो आप अच्छे नहीं दिखेंगे। आजकल कहते हैं फैशन वर्ल्ड में भी कि confidence is one of the best thing that you can wear. कोई ऐसी चीज़ जो आप पहन सकते हैं which is one of the best, that is confidence. अगर आपने सिंपल नॉर्मल इतने एक्सपेंसिव नहीं, राइट, रेगुलर कपड़े पहने हैं, लेकिन अगर आप अंदर से कॉन्फिडेंट हैं तो आप अच्छे ही दिखेंगे।
और बापू की यही सेल्फ बिलीफ जो है, इसकी वजह से उस समय के भारत के लोगों का जो विश्वास गांधी जी पर था और ख़ुद पर जो विश्वास है वो भी गांधी जी ने बूस्ट किया, ट्रिगर किया, और इसकी वजह से ही एक लॉन्ग फाइट जो है वो हम दे पाए। हमारे इंडिपेंडेंस स्ट्रगल को देखेंगे तो it was not a sprint, वो 100 मीटर की कोई रेस नहीं थी, इट वॉज ए मैराथन। बहुत सारे फेलियर्स के बाद, बहुत सारे अप डाउन्स के बाद भी लोगों का विश्वास जो है वो इंटैक्ट रहा। एंड दैट इज़ एक व्यक्ति का खुद पर जो भरोसा था, खुद पर जो यकीन था, इसकी इम्पैक्ट जो है वो इतनी बड़ी होती है। We can learn this thing from Gandhi ji. So let's wrap it up. What are the lessons that we can learn from Gandhi ji? देखिए, हम सबके अंदर एबिलिटीज़ हैं। ज़रूरी नहीं है कि मेरे अंदर जो एबिलिटी है वो आपके अंदर हो, लेकिन आपके अंदर जो एबिलिटी है वो इस दुनिया के दूसरे किसी भी व्यक्ति के अंदर नहीं है। हम सब जो हैं वो यूनिक है, लेकिन हमारा सबका कॉमन प्रॉब्लम यह है कि we never believe in ourselves, right? हम ये कभी मानते ही नहीं है कि हम भी इस दुनिया पर एक पॉजिटिव इम्पैक्ट जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट लेसन जो हम गांधी जी से सीख सकते हैं वो है self belief. And we need to stop belittling ourselves. ऐसा मानना कि हम कमज़ोर हैं, ऐसा मानना कि हम पर्याप्त नहीं हैं, ऐसा मानना कि हम कुछ नहीं कर सकते, this is the biggest problem. पहला स्टेप ही अगर गलत रहेगा तो फाइनल गोल तक हम कैसे पहुंचेंगे? हम सब बड़े बड़े टास्क को एकम्प्लिश कर सकते हैं। प्रॉब्लम यह है कि हमें सिस्टम के बारे में नहीं पता है। हम डायरेक्टली बेस्ट बनने के चक्कर में बेटर बनना जो है वो भूल जाते हैं। तो we need to imagine our goals in our mind. जो भी हमारे गोल्स हैं उसको विजुलाइज करना, दिमाग के अंदर वो एक इमेज क्रिएट करना कि वी कैन बी देयर, हम ये चीज़ बन सकते हैं। जब भी हम डिस्ट्रैक्ट हो जाए फिर से रीफोकस करना, हमारे ऑब्जेक्टिव्स पर कंसंट्रेट करना, और छोटी छोटी पेटी चीज़ें जो होती हैं जो किसी काम की नहीं है, इन सारी चीज़ों को अपने जीवन से डिलीट करके बड़ी बड़ी चीज़ों पर फोकस करना। अगर ये चीज़ हम करने लगे तो पता है इससे होगा क्या, हमारी सेल्फ बिलीफ जो है ये और ज़्यादा मजबूत होगी और धीरे धीरे हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा और हम एक और अच्छे इंसान और एक स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी बनते जाएंगे। So this was lesson number one that we can learn from Gandhi ji. अगर वीडियो पसंद आया हो तो hit the like button, share it with other people as well. I would like to wish all of you a very happy Mahatma Gandhi Jayanti. Thank you very much. This is Prashant Mavani signing off. Jai Hind.